कॉंग्रेस विधायक ने सियासी मर्यादा पर लक्षमन रेखा लांग दी है और रेप पर निता जी ने जो कल बयान दिया है वो शर्म से सिर जुका देने बाला है कॉंग्रेस विधायक रमेश कुमार ने ये विवादित बयान कल करनाटक विधान सवा में दिया लेकिन उससे भी हैरान कर देने वाली तस्वीर ये थे कि जब कॉंग्रेस विधाय के अभद रिटिप पढ़ी कर रहे थे तब विधान सवा के स्पीकर समेश सदन में मौजूद सभी सदस से ठाहके लगा रहे थे लेकिन विधाय कुमार ने रेप जैसे जगहन ने वारदात पर आफरकार विवादत बयान कियों दिया तीस सेकंड में आपको बताते ही फूरी रिपूर्ट कौंग्रेस विधायक रमेश कुमार करनाटक विधान सवा में किसानों की समस्या पर बहस के लिए समय की मांग कर रहे थे लेकिन विधान सभाय स्पीकर ने कॉंग्रेस विधायक की मांग छुकरा दी, जिस पर विफर्कर कॉंग्रेस अमेली रमेश कुमार ने स्पीकर की तुलना रेप पीडिता से कर दी और एक कहबत के जर ये विवादी चिप पणी कर दी. कॉंग्रेस के विधायक रमेश कुमार के विवादत बयान पर महिला संगटनों ने मूर्चा खोल दिया है और विधायक के सोच को शर्वना करा रहा है. So disgusting, so shameful, that the shameless people sitting in the assembly in Karnataka are trivializing, making a joke out of rape which is a brutal, heinous crime. These are our elected representatives. I don't even know why they would want to make these comparisons to the victim who is suffering not only violence but terror on her personhood. The speaker is laughing, some other elected member is saying something like this. How can rape ever be enjoyed? How dare, how dare you elected representative paid for and voted by women into that position make these kind of jokes? How dare. झाल झाल